तीन साल बाद शुरू हुई चिराग की नई कहानी उसकी बेटी के साथ। दीपिका के मरने के बाद चिराग को हुआ पछतावा। dil ko tumse pyaar hua कि आने वाली कहानी में आने वाला है लीप और देखने को मिलने वाला है आपको अब नया सफर चिराग का। दरअसल आपको बता दें कि चिराग के सामने अब जल्द ही ये सच आ जाएगा कि दीपिका जो कुछ भी कह रही थी वो एकदम सही था। उसने अपनी ही दीपिका पर विश्वास नहीं किया और अपनी ही दोनों बेटियों को वो पाप पाप कहता रहा। लेकिन अब फाइनली चिराग जब ये सच्चाई जान जाएगा तो वो अकेला पड़ जाएगा, क्योंकि भाई होने वाला है बहुत बड़ा हादसा जिसमें जाने वाली है दीपिका की जान और परिवार वालों को यही लगने वाला है कि दीपिका के साथ साथ उसकी बेटी भी अब इस दुनिया में नहीं रही है। तो वहीं पर आप परिवार वाले चिराग को ये बता ही देंगे कि ये बच्ची भी उसी की है। दीपिका को ट्विंस हुई थी, जिसके बाद अब चिराग खुद को माफी नहीं कर पाएगा। जी हाँ, दीपिका ने चिराग से कहा होता है कि जब आपको सच पता चलेगा तो आपके पास कोई नहीं रहेगा और आप पछताएंगे, लेकिन आपको माफी नहीं मिलेगी। जहां पर चिराग ने तो दीपिका का विश्वास किया ही नहीं और मिश्का की बातों में आके अपने अच्छी खासी लाइफ को बर्बाद कर दिया, अपनी दीपिका जी पर शक किया। लेकिन अब चिराग के पास कोई मौका नहीं है और ना ही कोई इंसान है जिससे कि वो अपने दिल की बात कह सके। तो वहीं अब चिराग जो है अपनी बेटी के साथ ही नई जिंदगी की शुरुआत कर रहा है। लेकिन हम आपको बता दें कि भाई इस बात का एहसास बार बार चिराग को होता है कि उसकी दीपिका जी जिंदा है, यानी कि अब कहानी में ट्विस्ट तो आने वाला है, क्योंकि भाई भले ही चिराग की जिंदगी से दीपिका ना हो, लेकिन हम आपको बता दें कि दीपिका जिंदा होगी, जो लौट कर जरूर आएगी अब चिराग की लाइफ में अपनी बच्ची के साथ वापस। लेकिन क्या चिराग यहाँ पर अपनी दीपिका को वापस पा पाएगा, क्योंकि दीपिका पूरी तरीके से चिराग को भुला चुकी होगी। दोस्तों आप कितने एक्साइटेड हो रहे हैं देखने के लिए आने वाली ये नई कहानी? क्या आप चाहते हैं कि दीपिका जिंदा हो, वो ना मरी हो? तो हमें ढेर सारे कमेंट्स के शेयर करें। ऐसी टीवी के लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।